नमस्कार साथियों, आशा करता हूं कि आपसे बहुत अच्छे होंगे। साथियों, आज के क्लास में हम लोग ntt सेकेंड ईयर का बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर लेकर आज उपस्थित हुए हैं। आज का चैप्टर है सुरक्षा शिक्षा का अर्थ। सुरक्षा शिक्षा से हम क्या समझते हैं और दुर्घटना क्या है, दुर्घटना के कौन-कौन से प्रकार होते हैं, आज इन्हीं विषय पर हम चर्चा करेंगे। ध्यान दीजिए, सुरक्षा शिक्षा का अर्थ, मीनिंग ऑफ सेफ्टी एजुकेशन। अपने जीवन को विभिन्न संभावित दुर्घटनाओं तथा खतरों से बचाने एवं जीवन को सुरक्षित रखने के उपायों से अवगत कराने वाली शिक्षा सुरक्षा शिक्षा कहलाती है। जीवन में बहुत तरह की घटनाएं घटती है, दुर्घटनाएं होती है और अपने जीवन को सुरक्षित रखने के लिए जो उपाय के बारे में बताई जाती है, सिखाई जाती है, तो उसे हम सुरक्षा शिक्षा कहते हैं। सुरक्षा शिक्षा घर में, विद्यालय तथा खेल के मैदान में होने वाली संभावित दुर्घटनाओं को कम करने या उनसे बचाव करने के लिए उपाय बताए जाते हैं। अब ये कौन-कौन सी दुर्घटनाएं होती है जिससे हम बचाव कर सकते हैं, तो ध्यान दीजिए, दुर्घटना के मुख्यतः तीन प्रकार हैं। घर में होने वाली दुर्घटनाएं, घर से बाहर होने वाली दुर्घटनाएं, विद्यालय की दुर्घटनाएं। ध्यान दीजिए, पहला है यहाँ घर में चाकू आदि से कार्य करते समय हाथ का कट जाना। दूसरा है स्नान घर में फिसल कर गिर जाना। तीसरा है सीढ़ी से गिर जाना। चौथा है गर्म तवे से जल जाना। पांचवा है स्टोव फटने से होने वाली दुर्घटनाएं। साथियों आगे देखिए, छठा है प्रेशर कुकर के फटने से होने वाली दुर्घटना। सातवां है गैस के चूल्हे से होने वाली दुर्घटना। आठवां है बिजली के प्रेस करते समय करंट लगना। नौवां है फूड पॉइजनिंग होना। आगे देखिए, घर से बाहर होने वाली दुर्घटनाएं, सड़क पर चलते हुए वाहन से दुर्घटना हो जाना। दूसरा है अपनी साइकिल, मोटर कार तथा स्कूटर से गिर जाना। तीसरा है पैदल सड़क पार करते समय चोट आ जाना। चौथा है किसी दूसरे के वाहन से टकरा जाना। पांचवा है चलते वाहनों का टकरा जाना। पांचवा है चलते वाहनों का टकरा जाना। छठा है मशीन चलाते समय दुर्घटनाग्रस्त हो जाना। सातवां है कारखाने में आग लग जाने से होने वाली दुर्घटना। आठवां है सिनेमा हॉल में आग लगने से होने वाली दुर्घटना। नौवां है सड़क पर भागते हुए किसी पशु के टकराने अथवा उसके मारने से घायल होना। दसवां है आकाश से गिरकर किसी वस्तु के लग जाने से घायल हो जाना। ये घर से बाहर होने वाली दुर्घटनाएं थी।
आगे है विद्यालय की दुर्घटनाएं, अचानक गिर जाना अथवा किसी से टकरा जाना। दूसरा है खेल के मैदान में चोट लगना। तीसरा है आकस्मिक चोट लगना। चौथा है प्रयोगशाला में दुर्घटनाएं। ये तो आपने देखा दुर्घटनाएं कहाँ कहाँ हो सकती है। घर में होने वाली दुर्घटनाएं, घर से बाहर होने वाली दुर्घटनाएं, विद्यालय में होने वाली दुर्घटनाएं। अब हम चर्चा करेंगे दुर्घटना के कौन-कौन से कारण हो सकते हैं। तो दुर्घटना के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जिसे हम उन कारणों को समझकर दुर्घटना को कम कर सकते हैं। दुर्घटना के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। ध्यान दीजिए, दुर्घटनाएं क्यों होती है इसका कोई एक निश्चित कारण बताना कठिन है। सामान्यतः दुर्घटना के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। इसका सबसे पहला कारण है अशिक्षा। अशिक्षित व्यक्ति किसी भी कार्य को उचित ढंग से नहीं कर पाता है, अतः उसके साथ हर समय कोई न कोई दुर्घटना होने की संभावना बनी रहती है। अशिक्षित व्यक्ति समाज के तौर तरीके के संपर्क में नहीं रह पाता। यही कारण है कि ग्रामीणों के साथ दुर्घटनाओं की अधिक संभावना रहती है। शहर में रहने वाले व्यक्ति जो अशिक्षित है उनके साथ भी यही छोटी-छोटी बातें दुर्घटना के कारण बन जाती है। इसका दूसरा कारण है अज्ञानता। अशिक्षा से अज्ञानता पैदा होती है। एक शिक्षित व्यक्ति सामान्य नियमों से परिचित रहता है तथा काम आने वाले उपकरणों के उपयोग करने की समुचित जानकारी के कारण दुर्घटनाओं से बचा रहता है। इसके विपरीत अज्ञानतावश जो व्यक्ति नियमों से अपरिचित रहते हैं वे दुर्घटनाग्रस्त हो जाया करते हैं। तीसरा है असावधानी। कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जो शिक्षित भी है, बुद्धिमान भी है, परंतु प्रत्येक कार्य करने में इतनी शीघ्रता करते हैं कि प्रायः वह दुर्घटनाग्रस्त हो जाया करते हैं। कभी-कभी बहुत तेज और होशियार व्यक्ति भी जल्दी के चक्कर में वह दुर्घटना से ग्रसित हो जाते हैं। चौथा है मनोवैज्ञानिक कारण। कुछ दुर्घटनाओं का कारण मनोवैज्ञानिक भी होता है। मानसिक रूप से परेशान व्यक्ति विष पान करना, कुएं या नदी में डूबकर, गले में फंदा लगाकर, शरीर में आग लगाकर आदि के द्वारा आत्महत्या करने का प्रयास करना। और अगला है सामाजिक कारण। समाज में विभिन्न प्रकार के सामाजिक उत्सवों, विवाहों, शादियों के अवसरों पर अधिक भीड़ से दुर्घटनाएं हो जाया करती है। कभी-कभी सामाजिक समारोह में विषाक्त खाद्य पदार्थों के कारण अचानक संक्रमण रोग जैसे हैजा, पेचिश, अतिसार आदि फैल जाते हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि दुर्घटना के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। मुख्य रूप से हमने पांच दुर्घटना के कारण आपको बताए, चर्चा किया है। अशिक्षा, अज्ञानता, असावधानी, मनोवैज्ञानिक कारण, सामाजिक कारण। इसके अलावा भी बहुत सारे कारण हो सकते हैं जिससे संभावित दुर्घटनाएं होती है और होती रहती है। दुर्घटना से बचाव के लिए कौन-कौन से उपाय करने चाहिए, इसके बारे में हम थोड़ी सी हम चर्चा करेंगे। दुर्घटना के बचाव के कुछ उपाय बताए गए हैं जो इस प्रकार है, ध्यान दीजिए। बालकों को प्रत्येक कार्य को सावधानी पूर्वक करने की आदत डालनी चाहिए तथा स्वयं भी सभी कार्यों की सावधानी पूर्वक करने की आदत डालें। दूसरा है, छात्रों को इस प्रकार की संपूर्ण जानकारी दे देनी चाहिए, खतरे कहाँ कहाँ है और किस प्रकार हो सकते हैं। तीसरा है, बालकों को आसपास के वातावरण से अच्छी तरह परिचित करा देना चाहिए तथा बता देना चाहिए कि उन्हें किन किन बातों की सावधानी बरतने की आवश्यकता है। चौथा है, गैस के चूल्हों के पास कोई बिजली का स्विच अथवा ज्वलनशील पदार्थ नहीं होना चाहिए। पांचवा है, खाना बनाने के पश्चात गैस की नींव तथा सिलेंडर का स्विच भली भांति बंद कर देना चाहिए। छठा है, जब तक बालकों को किसी यंत्र तथा वाहन प्रयोग करने का पूरा पूरा ज्ञान न हो, उन्हें इनको चलाने से मना कर देना चाहिए। उन्हें इस संबंध में पूरी तरह प्रशिक्षण लेने के पश्चात ही लाने देना चाहिए। सातवां है, गैस पर रखे हुए बर्तन को, पहने हुए वस्त्रों को जैसे दुपट्टा अथवा साड़ी के छोर से पकड़कर नहीं उठाना चाहिए। खाना पकाते समय सिंथेटिक वस्त्रों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। नौवां है, बिजली के यंत्रों का प्रयोग करने से पहले उन्हें चेक कर लिया जाना चाहिए कि वे ठीक है या नहीं। दसवां है, रसोई में चाकू जैसी वस्तुओं को बच्चों की पहुंच से दूर रखनी चाहिए। बर्नर, गैस, पाइप, स्टोव आदि भली भांति कसे हुए हो तथा साफ हो। बारहवां है, विद्यालय के खेलने के मैदान में छात्र अध्यापकों की निगरानी में खेल खेले। तेरहवां है, विद्यालय में प्राथमिक चिकित्सा का उचित व्यवस्था होनी चाहिए। चौदहवां है, विद्यालय के कमरों का समय समय पर निसंक्रमण करते रहना चाहिए। पंद्रहवां है, प्रयोगशाला तथा कार्यशाला में सभी कार्य अध्यापकों के निरीक्षण में किए जाना चाहिए। सोलहवां है, विद्यालय में पानी की टंकी को सप्ताह में एक बार अवश्य साफ करवा देनी चाहिए। सत्रहवां है, विद्यालय के कैमरे, मैदान, शौचालय आदि ठीक प्रकार से समय समय पर सफाई होती रहना चाहिए। इसके अलावा आगे है, मध्याह्न भोजन के समय बच्चों को मना किया जाए कि वह खमोचे वाले कटे हुए फल फूल चाट आदि न ले। सड़क पर चलते समय, सड़क पार करते समय सड़क के नियमों को पूरी तरह पालन करना चाहिए। इस प्रकार कुछ विशेषज्ञों द्वारा दुर्घटना के बचाव के उपाय बताए गए हैं। तो इस प्रकार आज हम लोगों ने सड़क सुरक्षा शिक्षा के अंतर्गत दुर्घटना के प्रकार एवं दुर्घटना के बचाव के बारे में आज चर्चा किया, जानकारी प्राप्त किया। आज के क्लास में इतना ही। फिर अगले क्लास में हम लोग नए वीडियो के साथ उपस्थित होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ हो।